Hey everyone, welcome back. हम फ्लेक्स बॉक्स की बात कर रहे थे और फ्लेक्स बॉक्स की मैं पहले ही चार या पाँच वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें हमने फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात की थी। हमने बात की थी फ्लेक्स डायरेक्शन के बारे में, हमने बात की थी फ्लेक्स रैप के बारे में, हमने बात की थी जस्टिफाई कंटेंट के बारे में। ओके, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अलाइन आइटम्स के बारे में। अलाइन आइटम्स कैसे काम करती है, हम अलाइन आइटम्स के बारे में बात करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो मैं दिखा देता हूँ स्टाइल डॉट सी एस एस में कुछ भी नहीं किया मैंने, सिर्फ और सिर्फ फ्लेक्स कंटेनर को डिस्प्ले दिया फ्लेक्स। ओके, और एक और बात, अगर आपने पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ पहले वाली वीडियोस देखिए, तभी आपको समझ आएगा इस वीडियो में मैं क्या बात कर रहा हूँ। मैंने पहले वाली वीडियोस में अच्छे से एक्सप्लेन किया फ्लेक्स बॉक्स की प्रॉपर्टीज़ को। ओके, और मैं इस प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। अब फ्लेक्स बॉक्स की बात करते हैं हम। अभी तक मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ कंटेनर को क्या दिया है, फ्लैक्स डिस्प्ले दिया फ्लेक्स, और बाय डिफ़ॉल्ट ये कुछ इस तरह से मेरे पास आ रहा है। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, ये जो बॉक्स रैपर है ना, ये जो बॉक्स रैपर है मतलब जो मेरा फ्लेक्स कंटेनर है, इसको मैं हाइट दे देता हूँ और इसको हाइट देता हूँ फॉर एग्जांपल मैं फॉर एग्जांपल मैं इसको हाइट देता हूँ 700 पिक्सल्स की। ओके, जैसे मैं 700 पिक्सल्स की हाइट दूंगा, आप यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल नीचे तक स्ट्रेच हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसको समझते हैं। तो फ्लेक्स बॉक्स में हमारे पास एक टर्म होती है, इसको बोलते हैं अलाइन आइटम। ओके, और लास्ट वीडियो में हमने बात करी जस्टिफाई कंटेंट। कई लोग जस्टिफाई कंटेंट और अलाइन आइटम में कंफ्यूज होते हैं, आपने कंफ्यूज नहीं होना, मैं बताता हूँ क्या होता है। देखिए जस्टिफाई कंटेंट में क्या होता है, जो हमारा आइटम्स अलाइन होती है वो मेन एक्सिस की तरफ होती हैं। ओके, बट अलाइन आइटम्स में क्या होता है, जो हमारी आइटम्स होती हैं वो अलाइन होती हैं क्रॉस एक्सिस की तरफ। ओके, अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेन एक्सिस कहाँ से कहाँ तक है, लेफ्ट से राइट तक मेन एक्सिस है, ठीक है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट फ्लेक्स डायरेक्शन क्या है, रो। जब फ्लेक्स डायरेक्शन रो होगी तो मेरी मेन एक्सिस कहाँ से कहाँ तक होगी, लेफ्ट से लेके राइट तक होगी। ओके, और क्रॉस एक्सिस कहाँ से होगी, ऊपर से लेके नीचे तक। ओके, और ये जो स्पेस दिख रहा है आपको, ये जो पूरा स्पेस ले रही है, ये किसकी वजह से ले रही है यहाँ तक पूरा स्पेस, ये इतना स्पेस ले रही है अलाइन आइटम की वजह से। अब यहाँ पे अलाइन आइटम में जो बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी सेट होती है वो होती है स्ट्रेच। ओके, हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है अलाइन आइटम, अलाइन आइटम्स, और बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या रहती है, स्ट्रेच। अगर मैं इसको ऐसे करूँगा तो कोई चेंजेस नहीं होंगे, स्ट्रेच ही रहेगी। बट यहाँ पे और भी है, मैं और भी चीज़ें यूज़ कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यूज़ कर सकता हूँ फ्लेक्स स्टार्ट। फ्लेक्स स्टार्ट का मतलब क्या होता है, फ्लेक्स स्टार्ट का मतलब है जहाँ पे मेरी क्रॉस एक्सिस स्टार्ट हो रही है वहाँ पे सारी आइटम्स आ जाएंगी। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, इसको लिखता हूँ मैं फ्लेक्स स्टार्ट। ओके, जैसे ही फ्लेक्स स्टार्ट लिखूंगा, आप देखिए यहाँ पे ये फ्लेक्स स्टार्ट में आ चुकी हैं। ओके, अब मैं क्या कर सकता हूँ, नीचे लिख सकता हूँ, इसको नीचे करने के लिए मैं यहाँ पे कर सकता हूँ फ्लेक्स एंड। ओके, अब मैं इसको फ्लेक्स एंड कर सकता हूँ। ओके, सेंटर में करने के लिए क्या कर सकता हूँ, सेंटर, काफ़ी सिंपल है, सेंटर, सेंटर में करने के लिए सेंटर कर सकता हूँ। ओके, तो इस तरह से आप अलाइन आइटम्स को यूज़ कर सकते हैं। अब अगर मैं फ्लेक्स डायरेक्शन को चेंज कर दूँ, ओके, मैं इसको अलाइन आइटम्स को यहाँ पे कमेंट आउट करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, अब मैं ना फ्लेक्स डायरेक्शन को चेंज कर देता हूँ, फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम कर देता हूँ। ओके, जैसे ही मैं इसको फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम करूँगा, मेरी आइटम्स ऊपर से नीचे तक कुछ इस तरह से अलाइन हो जाएंगी। ओके, तो ये बात तो ठीक है। जैसे पर एक चीज़ देखिए आप, जैसे ही मैं फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम करूँगा, क्रॉस एक्सिस क्या हो जाएगी, क्रॉस एक्सिस हो जाएगी इसकी लेफ्ट से लेकर राइट तक। ओके, क्रॉस एक्सिस कहाँ से कहाँ तक हो जाएगी, लेफ्ट से राइट तक। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे क्या करूँ, अलाइन आइटम्स करूँ, अलाइन आइटम्स यहाँ पे करूँ फ्लेक्स स्टार्ट। ओके, तो आप देखना क्या होगा, तो फ्लेक्स स्टार्ट जितने इसको रिक्वायर्ड थी उतना ही स्पेस ले रही है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि अभी मेरी क्रॉस एक्सिस कहाँ से कहाँ तक हो चुकी है, लेफ्ट से राइट तक। ओके, मतलब ये स्टार्टिंग तक ही रहेगा, ये जहाँ पे मेरी क्रॉस एक्सिस स्टार्ट हो रही है ये वहीं तक रहेगा। ओके, मैं ऐसे क्या कर सकता हूँ, फ्लेक्स एंड कर सकता हूँ। जैसे ही फ्लेक्स एंड करूँगा यहाँ पे आ जाएगा, अगर मैं सेंटर करूँगा तो बीच में आ जाएगा। ओके, सेंटर में करूँगा तो बीच में आ जाएगा। ऑलराइट, I hope आपको समझ में आ चुका होगा ये काम कैसे हो रहा है। फ्लेक्स, जस्टिफाई कंटेंट और अलाइन आइटम्स में क्या डिफरेंट है। जस्टिफाई कंटेंट काम करते हैं मेन एक्सिस पे और अलाइन आइटम्स काम करते हैं क्रॉस एक्सिस पे। Thank you so much guys for watching this video.